Hello guys, welcome back to my channel. तो दोस्तों मैं लेकर आ गई हूँ Maid,s Revenge के एपिसोड सिक्स की हिंदी एक्सप्लेनेशन। तो दोस्तों देरी ना करते हुए एपिसोड और वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो एपिसोड की शुरुआत में हमें दिखाया जाता है कि त्यांग जो है डोंग को अपने रूम में लेकर आ जाता है, क्योंकि डोंग को काफ़ी ज़्यादा चोट लगी होती है। वहीं पे वो जो है डोंग को फर्स्ट एड कर रहा होता है, जहाँ पे डोंग जो है उसे छूने के लिए मना करती है। तभी यहाँ पे फांग त्यांग कहता है कि अगर तुम जिंदा रहना चाहती हो, मरना नहीं चाहती हो, तो चुपचाप ऐसे ही रहो, हिलो मत, मुझे तुम्हारा इलाज करने दो। तभी यहाँ पे डोंग जो उसे कहती कि प्लीज़ मुझे टच मत करो, क्या आपको पता नहीं है कि एक मैन और वुमेन कभी भी फिजिकल कांटेक्ट में नहीं आ सकते जब तक वो रिलेशन में ना हो। तभी यहाँ पे फांग त्यांग कहता है तो फिर तुम ऐसा करो कि तुम जो है मुझसे शादी कर लो और मेरी वाइफ बन जाओ और मेरी फैमिली में बहू बनकर आ जाओ, तब तो मैं तुम्हें टच कर सकता हूँ ना। जहाँ पे डोंग कहती है कि क्या आप भूल गए कि आपकी एक फियांसे भी है। जहाँ पे त्यांग कहता है कि तो क्या तुम्हें जेलेसी फील हो रही है मेरी फियांसे से। जहाँ पे डोंग कहती है कि ऐसा कुछ भी नहीं है, हाँ ये सच है कि मैं आपकी फैमिली में बहू बनकर आना चाहती हूँ, लेकिन आपसे शादी तो बिल्कुल भी नहीं करना चाहती हूँ। मैं जो है आपके भतीजे मतलब यंग मास्टर से शादी करना चाहती हूँ। जहाँ पे त्यांग ये सुनकर काफ़ी ज़्यादा अपसेट होता है, उसे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा होता, उसे जेलेसी फील हो रही होती है। तभी वो कहता है कि सपने में यंग मास्टर से शादी करोगी ऐसा बिल्कुल भी नहीं हो सकता, तुम शायद भूल रही हो कि तुम जो है मेरी वुमेन हो और हमेशा के लिए तुम मेरी ही वुमेन रहोगी और फ्यूचर में भी तुम मेरी ही वुमेन रहोगी, तो मेरे जंगल से निकलना तुम्हारे लिए काफ़ी ज़्यादा मुश्किल है, इसका सपना तुम छोड़ ही दो। वहीं पे वो जो है डोंग के फिर कपड़े फाड़ देता है ताकि वो उसकी फर्स्ट एड कर सके। तभी वो देखता है कि डोंग को जो है काफ़ी ज़्यादा चोट लगी होती है, जिसको काफ़ी ज़्यादा ब्लड हो रखा होता है। जब वो उसके कपड़े फाड़ देता है उसे काफ़ी ज़्यादा दुख होता है ये सब देखकर। वो कहता है कि मैंने तुमसे कितनी बार कहा है कि तुम्हें जो है कमरे में ही रहना है, लेकिन तुम मेरी बात कभी सुनती ही नहीं हो। जहाँ पे डोंग जो है दर्द भरी आवाज़ में कहती है कि मैं कोई चिड़िया थोड़ी ना हूँ जो एक केज में ही बंद रहूँगी हमेशा, मैं क्यों नहीं जा सकती बाहर। जहाँ पे वो कहता है त्यांग के अगर तुम्हें ज़िंदा रहना है तो तुम्हें मेरी सारी बातों को मानना होगा। जहाँ पे डोंग जो है कहती है कि तो क्या आप मुझ पर भरोसा करते हैं। जहाँ पे त्यांग कहता है कि हाँ, हम दोनों जो है काफ़ी ज़्यादा क्लोज हैं और तुम हमेशा मेरे साथ रहती हो, अगर तुम्हें मारना होता तो तुम मुझे कब का मार देती, ये सब फालतू स्टूपिडिटी थोड़ी करती। फिर तभी वो जो है डोंग को मेडिसिन लगा रहा होता है। जहाँ पे डोंग को जब मेडिसिन लगती है तो डोंग काफ़ी ज़्यादा दर्द में करा रही होती है और फांग त्यांग को ये सब देखकर काफ़ी ज़्यादा बुरा लग रहा होता है, उसे भी बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा होता है। तभी वो जो कहता है डोंग से सॉरी, मैं काफ़ी ज़्यादा लेट हो गया। तभी वहाँ पे डोंग बोलती है कि आप मुझसे सॉरी क्यों बोल रहे हैं मिस्टर फांग, मैं तो बस एक मामूली सी Maid हूँ, मैं तो आपके बराबर खड़े होने लायक भी नहीं हूँ। जहाँ पे त्यांग जो है काफ़ी ज़्यादा बुरा महसूस कर रहा होता है अंदर से। फिर तभी हमें दूसरी तरफ दिखाया जाता है कि यन जो है काफ़ी ज़्यादा खुश होती है और अपने रूम में बैठी होती है। वहीं पर उसके पास एक Maid भी होती है। जहाँ पे अचानक से हमें दिखाया जाता है कि त्यांग जो है दरवाजे में लात मारता है और यन के रूम में आ जाता है।
वहीं पे वो कहता है Maid से कि तुम इस रूम से बाहर निकल जाओ। जैसी Maid चली जाती है तो यन काफ़ी ज़्यादा घबरा जाती है त्यांग को अपने सामने देखकर। और वहीं पे त्यांग जो है यन के काफ़ी ज़्यादा क्लोज खड़ा हो जाता है। उससे कहता है कि जब म्यूटी को पिछली बार चोट लगी थी तो मैंने तुम्हें वार्न किया था, तुम्हें समझाया भी था, मुझे लगता है कि तुम्हें समझ में नहीं आया है और मेरे साथ तो ये ट्रिक्स प्ले करने की कोशिश भी मत करना। वहीं पे वो जो है चाकू निकाल लेता है, उसे डराने की कोशिश करता है, कहता है कि लगता है तुम्हें उस दिन समझ में नहीं आया था ढंग से, इसलिए मैं आज फिर से तुम्हें समझाने आया हूँ। वहीं पे उसकी गर्दन पे चाकू रख देता है, जहाँ पे यन जो है काफ़ी डर जाती है। वो कहती है कि मिस्टर फांग आप जैसा सोच रहे हैं ऐसा कुछ भी नहीं है, मैंने कुछ भी गलत नहीं किया है। वहीं पे फिर वो काफ़ी डर जाते हैं जब उसके गले पे चाकू होता है तो वो कहती है और आपको पता है ना कि मैं जो हूँ यंग मास्टर की फ्यूचर मिस्ट्रेस हूँ, आप मेरे साथ ऐसा कैसे कर सकते हैं। जहाँ पे त्यांग को गुस्सा आता है, वो कहता है कि अपना मुंह बंद करो, मुझे पता है कि तुम किस तरह की लड़की हो, है ना, मैं सही कह रहा हूँ ना। और वहीं पे वो यन से कहता है कि मैं तुम्हें वार्न कर रहा हूँ फर्स्ट एंड लास्ट टाइम कि म्यूटी जो है मेरी वुमेन है, उसे कोई भी हाथ नहीं लगा सकता, अगर तुमने उसे फिर से हर्ट करने की कोशिश करी तो मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा। जहाँ पे यन कहती है फांग से कि मिस्टर फांग आप ये क्या कह रहे हैं, मैंने म्यूटी को बिल्कुल भी हर्ट नहीं किया है। जहाँ पे त्यांग एकदम गुस्से में आ जाता है और कहता है कि फिर से कहना, क्या कहा तुमने। जहाँ पे वो जो है फिर अपनी गलती को एक्सेप्ट करते हुए कहती है कि सॉरी, मैं दोबारा से कभी नहीं करूँगी ये गलती, भूल कर भी नहीं करूँगी। जहाँ पे त्यांग खुश होता है और कहता है कि अच्छी बात है, वैसे मैं तुम्हें मारूंगा नहीं, ये अच्छी बात है कि तुमने जो अपनी गलती एक्सेप्ट कर ली है। वहाँ पे फिर वो फिर से उसे धमकी देता है और कहता है कि अगर म्यूटी का एक भी बाल गिरा टूटकर तो तुम्हारे फेस पे मैं इसी चाकू से कट मारूंगा कि तुम जो है इतनी अगली दिखोगी कि तुम जो है जो इस घर में शादी करने का सपना देख रही हो ना, वो सपना ही रह जाएगा। वहीं पे यन जो है काफ़ी ज़्यादा डर जाती है और रो रही होती है। तभी वो कहती है कि मैं समझ गई। जहाँ पे त्यांग जो ये बोलकर वहाँ से चला जाता है। फिर हमें नेक्स्ट सीन में दिखाया जाता है कि त्यांग जब ड्रिंक कर रहा होता है तभी उसका असिस्टेंट आता है। वो बताता है कि डोंग फैमिली पर जिसने अटैक किया था तो हम लोगों ने उन लोगों को पकड़ लिया है और उनसे उगलवाने की कोशिश भी की थी, लेकिन वो लोग जो है अपना मुंह खोल ही नहीं रहे हैं, तो हम क्या करें उनका मिस्टर फांग। जहाँ पे त्यांग कहता है कि अगर वो लोग अपना मुंह नहीं खोल रहे हैं तो उन लोगों को जान से मार दो, अगर हम उनसे कोई इन्फॉर्मेशन नहीं निकलवा पा रहे हैं तो उनका जिंदा रहना यूजलेस है। और तभी वो मैनेजर जो है त्यांग से कहता है कि आप जो है मिस डोंग को ये क्यों नहीं बता देते कि आपने जो है उनकी फैमिली को नहीं मरवाया है। जहाँ पे त्यांग कहता है कि मैं ये सब नहीं बता सकता उसको, अगर उसे पता चल गया कि मैं जो हूँ असली किलर नहीं हूँ तो वो जो है असली किलर को ढूंढने के लिए निकल जाएगी, और अभी वो Maid है, उसकी जान को वैसे ही खतरा है, और जब लोगों को पता चल जाएगा कि वो असली डोंग है तो पता नहीं उसकी जान कैसे खतरे में आ सकती है। और इसी वजह से मैंने उसे अपनी Maid बनाया ताकि मैं उसे हमेशा अपने करीब रख सकूँ और उसे हमेशा प्रोटेक्ट कर सकूँ। जहाँ पे वो मैनेजर जो है कहता है कि ऐसे तो मिस डोंग फिर हमेशा आपको हेट करती रहेंगी। जहाँ पे त्यांग कहता है कि कोई बात नहीं, और वैसे भी डोंग को एक ना एक दिन तो पता चल ही जाएगा कि मैं उसके डैड का किलर नहीं हूँ। जहाँ पे फिर वो मैनेजर जो है मुस्कुराते हुए कहता है कि लगता है मिस्टर फांग आप जो है मिस डोंग के लिए कुछ ज़्यादा ही फील करते हैं।
तभी वहाँ पे जो त्यांग थोड़ा सा मायूस हो जाता है और अफसोस करते हुए बोलता है कि काश मैं उसकी फैमिली को उस दिन बचा पाता, लेकिन कोई बात नहीं, अब मैं अपनी पूरी कोशिश करूंगा कि डोंग को जो है हमेशा प्रोटेक्ट कर सकूं। फिर हमें नेक्स्ट सीन में दिखाया जाता है कि त्यांग जो है डोंग को एक खंडर वाली जगह पर लेकर जाता है, जहाँ पे डोंग के फादर के कातिलों को उसने बंधवा कर रखा होता है। जहाँ पे त्यांग का मैनेजर कहता है कि मिस्टर फांग सब कुछ तैयार है। वहीं पे फिर त्यांग जो है खड़ा हो जाता है और वो जो है बंदूक निकाल कर डोंग को देता है, जहाँ पे डोंग काफ़ी डर जाती है। जहाँ पे त्यांग कहता है कि गन पकड़ो। वहीं पे डोंग कहती है कि मैं इस बंदूक को क्यों पकड़ूं। जहाँ पे त्यांग जो है डोंग से कहता है क्योंकि मैं आज तुम्हें बंदूक चलाना सिखाऊंगा। वहीं पे जो है वो उसके ज़बरदस्ती हाथ में बंदूक थाम देता है, उसे बंदूक चलाने की कोशिश करवा रहा होता है। वो जो है उसके डैड के कातिलों को गन पॉइंट करने के लिए बोलता है। जहाँ पे डोंग जो काफ़ी डर जाती है, घबरा जाती है और कहती है कि मुझे नहीं चलानी कोई बंदूक बंदूक, ना ही सीखना है, प्लीज़ मुझे जाने दो। वहीं पे डोंग को जो है ज़बरदस्ती पकड़ रखा होता है। त्यांग ने उससे कह रहा होता है कि तुम्हें पता है उस दिन तुम मुझे क्यों नहीं मार पाई उस रात को, क्योंकि तुम्हें जो है बंदूक चलानी ही नहीं आती है, आज मैं तुम्हें बंदूक चलाना सिखाऊंगा। जहाँ पे वो डोंग को सिखाता है कि पहला स्टेप ये है गन चलाने का कि तुम्हें जो है गन का सेफ्टी कैच खोलना होगा। उसके बाद तुम जो है अपने टारगेट को ध्यान से देखो और ये इमेजिन करो कि तुम जो है दुनिया में सबसे ज़्यादा हेट किसको करती हो और उस पर जो है गोली चला दो। तभी वहाँ पे वो जो ज़बरदस्ती उसका हाथ पकड़कर बंदूक से गोली चलवा देता है। डोंग काफ़ी ज़्यादा डर जाती है जब वो देखती है कि त्यांग ने जो है उन लोगों पर उससे गोली चलवा दी है। वहीं पे उसे पता ही नहीं होता है कि त्यांग ने जिन जिन लोगों पर गोली चलवाई है वो असल में उसके डैड के कातिल है और त्यांग भी जो है उसे ये सच्चाई नहीं बताता है। और दोस्तों यहीं पर एपिसोड सिक्स की एंडिंग हो जाती है। तो दोस्तों मैं मिलूंगी मेरे नेक्स्ट वीडियो में एपिसोड सेवन की हिंदी एक्सप्लेनेशन के साथ। आपको ये वीडियो ये ड्रामा कैसा लगा comment बॉक्स में comment करके ज़रूर बताएं। चैनल पर नए हैं तो subscribe करें, वीडियो को लाइक करना ना भूलें। And thanks for watching my video.